आज के इस वीडियो के द्वारा हम ये सिखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से एक MPCB का इस्तमाल करके मोटर के लिए स्टार्टर बनाएंगे जैसे कि आपको मालू में किसी भी मोटर को चालू और बन करना होता है तो उसके लिए हम हमेशा कॉंटेक्टर का इस्तमाल करते हैं अब इसी मोटर के प्रोटेक्शन के लिए आपको ओवल और रिले का भी इस्तमाल करना पड़ेगा साथ ही साथ में मोटर को चालू और बंद करने के लिए आपको पूस बटन का भी इस्तमाल करना पड़ेगा यानि कि इतना सारा electrical component इस्तमाल करना पड़ता है केवल मोटर को चालू और बंद करने के लिए लेकिन यदि आप यहाँ पे केवल एक MPCB का इस्तमाल कर लेते हो तो ना तो आपको Contactor इस्तमाल करना पड़ेगा ना ही Overload Relay क्योंकि इस MPCB में आपको Contactor का function साथ ही साथ में Overload Relay का भी function मिल जाता है यानि की केवल इस device का इस्तमाल करके आप पूरा starter बना सकते हो कैसे बनाएंगे चलिए समझ लेते हैं जो MPCB होता उसको specially design कियाता है motor को चालू और बन करने के लिए MPCB का full form होता है motor protection circuit breaker यानि की इस breaker के दोरा हम केवल motor को protect करने के लिए इस्तमाल करते हैं अब इस MPCB के दोरा motor को कैसे चालू बन किया जाएगा चलिए समझ लेते हैं देखिए यहां पे हमें थोड़ा सा wiring करना पड़ेगा wiring करने के लिए मैं यहां पे एक MCB का इस्तमाल करूँगा three pole वाली तीनों pole के साथ में हमारा three phase का power supply connect है आप यहां पे देख सकते हो RYB three phase का wire connect है अब यह जो MCB इस MCB के output terminal से हमें wire connect करके ले जाना है इस MPCB को power supply provide करने के लिए तो इसके लिए मैं यहां पे एक cable का इस्तमाल करूँगा इस cable में total three wire है अब इन तीनों wire को ले जाके MCB के output terminal के साथ connect कर देता हूँ अब इस cable का जो तीनों wire है इसका जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके MPCB के साथ connect करना है MPCB में आप देखोगे यहां पर L1, L2, L3 यह तीन terminal है इन ही तीनों terminal पे आपको input power supply provide करना होगा तो मैंने यहां पे तीनों wire को MPCB के साथ connect कर दिया अब इस MPCB का जो output terminal है output terminal का मतलब की जहां पे T1, T2, T3 लिखा होगा उस terminal के साथ आपको motor के cable को connect करना है यहां पे आप face sequence का ध्यान दिजेगा जहां पे आप R face का power supply करना करोगे उसके output पे आपको R face वाले wire को connect करना है इसके बाद जो Y face का terminal होगा उसके output पे आपको Y face वाले wire को connect करना है इसी प्रकार से B face वाले wire को ले जाके आपका जो T3 वाला terminal है उसके साथ connect करना है T3 के उपर में जो terminal है उसके हमने B face का wire connect के थे तो इसके output में भी हम B face के wire को connect कर देंगे आप यहां पे connection देख सकते हो तो यह जो मोटर इस मोटर को run करवाने के लिए केवल आपको इतना ही connection करना होगा अब यह जो MPCB है इस MPCB में आप देखोगे यहाँ पे एक rotary switch दिया गया है यह वाली इस rotary switch के द्वारा आप इस मोटर के protection के लिए overload का current set कर सकते हो आपका जो मोटर इस मोटर का जो FLC होता है यानि कि full load current जो होती है उस current का जो value होगा उससे 90% या फि 95% आप यहाँ पे current set कर दीजेगा तो फिलहार के टाइम पे मैं यहाँ पे सबसे minimum 4 ampere पे set कर देता हूँ मैंने यहाँ पे 4 ampere पे set कर दिया यानि कि इस MPCB से 4 ampere current यही flow होता है तो मोटर मेरा automatically off हो जाएगा अब इस MPCB में आप देखोगे यहाँ पे दो बटन दिया गया है एक बटन के द्वारा मोटर को चालू करेंगे दूसरे बटन के द्वारा मोटर को बन करेंगे इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं सबसे पहले मैं MPCB को on कर देता हूँ इसके बाद इस MPCB में जो black वाली switch है यह switch होता है start push button तो इसको मैं यदि प्रेस करूँ तो आप देखोगे मोटर चालू हो गया मोटर को बन करने के लिए red वाली बटन को प्रेस करना पड़ेगा आप देख सकते हो मोटर हमारा off हो चुका है इसी प्रेकास से यदि आप मोटर को चेक करना चाहते है तो इसका भी option मिल जाएगा सबसे पहले मैं मोटर को चालू कर देता हूँ मोटर हमारा run हो रहा है अब यहां पर देखो कि एक टेस्ट वाली बटन दिया गया है आप देख सकते हो यहां पर टेस्ट लिखा हुआ है तो यदि आप इस MPCB का overload को चेक करना चाहते हो तो simply आपके टेस्टर से इस switch को फ्रेस कर दीजिए इस side में यानि कि slide कर दीजिए मैं यहां पर करता हूँ आप हमारा motor off हो गया यानि कि test बटन के द्वारा हमने चेक कर लिया कि overload relay हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है मोटर बंद हो चुका है यानि कि हमारा overload relay काम कर रहा है एक बार और चालू कर देता हूँ दुबारा इसको बंद कर देता हूँ तो आपने यह समझ लिया कि किस प्रक करने के लिए एक option होता है। आप यहां पर देख सकते हों कि जो हमारा start push button है इसके नीचे में यहां पर लोक लगाने का एक option ढिया गिया है। इसमें आप लोक लगा सकते हो। का मतलಬ कि आप इसको load कर सकते हो यह जो मेरे पास में log के इस log को यहां पे लगा देता हूँ, सोरी यह जो लोग है, वो थ्वासा मोटा है, ठीके, लोग पतला सा आता है, उसको आप यहाँ पे लगा सकते हो, इसको यदि आप यहाँ पे लगा दोगे, तो आपका जो MPCB है, इस MPCB को आप चालू नहीं कर सकते हो, आप यहाँ पे देख सकते हो, इ कि आपका मोटर चालू होगा बंद करने के लिए स्टॉप उस बटन फ्रेस कर दीजिए बंद हो जाएगा दोस्तों यदि आपको नहीं मालूम कि लोटो क्या होती है तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बना दिया हूँ उस वीडियो को देखने के लिए इस राइट वाले वी